में टीकमगढ़ से पंकज अहिरवार और देवास से राजेंद्र मालवीय के साथ ही खरगोन से पोरलाल, धार से राधेश्याम मुबैल, बैतूल से रामू टेकाम को टिकट दिया गया है। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, कांग्रेस ने ये सेकेंड लिस्ट में मध्य प्रदेश के लिए लोकसभा की 10 सीटों पर प्रत्याशियों का ऐलान कर दिया है। छिंदवाड़ा से नकुलनाथ को दोबारा मैदान में उतारा है। पिछले लोकसभा 2019 में एमपी की 29 सीटों में से सिर्फ एक सीट छिंदवाड़ा ही आई थी। नकुलनाथ सांसद बने थे और ऐसे में अब दोबारा नकुलनाथ को छिंदवाड़ा से उतारा गया है। छिंदवाड़ा कमलनाथ का गढ़ है। इसके अलावा सीधी से कमलेश्वर पटेल, सत्ता सिद्धार्थ कुशवाहा को टिकट मिला है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, कांग्रेस की इस दूसरी लिस्ट में मध्य प्रदेश के लिए 10 उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया गया है। भिंड से फूल सिंह बरैया को मैदान में उतारा है। नकुलनाथ छिंदवाड़ा से, मंडला से ओमकार मरकाम को पार्टी ने टिकट दिया है। सीधी से कमलेश्वर पटेल पर पार्टी ने अपना विश्वास दिखाया है। सतना से सिद्धार्थ कुशवाहा, टीकमगढ़ से पंकज अहिरवार, देवास से राजेंद्र मालवीय, खरगोन से पोरलाल, धार से राधेश्याम, बैतूल से रामू टेकाम को टिकट मिला है। और हमारे साथ भोपाल से हमारे एडिटर सुधीर दीक्षित जी जुड़े हुए हैं, उनका रुख करेंगे, लेकिन पहले आपको बताते हैं, दिखाते हैं बातचीत जो खास नकुलनाथ से की गई है, सुनिए।
लोकसभा चुनाव में कांग्रेस ने प्रत्याशियों की सूची जारी कर दी है। इन प्रत्याशी में छिंदवाड़ा से सांसद नकुलनाथ जी का नाम सामने आया है, वो हमारे साथ हैं। सर, आपका नाम आज घोषित हो गया है, घोषित तौर पर अब आप प्रत्याशी हैं, सारी अटकलों को विराम लग चुका है, कैसी तैयारी है इस समय?
तैयारी तो मैंने विधानसभा चुनाव के समय से ही तैयारी शुरू कर दी थी और मुझे पूरा विश्वास है, मैं जिले के हर कोने में दौरा कर रहा हूँ और मुझे छिंदवाड़ा की जनता पर पूरा भरोसा है कि एक बार फिर वो अपना प्यार और आशीर्वाद मुझे देंगे।
ये जो अभी के हालात हैं, केंद्र में सरकार है भाजपा की, राज्य में सरकार है भाजपा की, कितना चुनौतीपूर्ण लग रहा है आपको इस?
बिल्कुल चुनौतीपूर्ण नहीं है। मैं आपको उदाहरण देना चाहता हूँ 2004 का। 2004 में वाजपेयी जी की सरकार केंद्र में थी, राज्य में भाजपा की सरकार थी और 2004 में आठों के आठों विधायक बीजेपी के थे, जिला पंचायत बीजेपी की थी।
नगर निगम बीजेपी की थी, नब्बे प्रतिशत नगर पालिका नगर परिषद बीजेपी के पास थी। आज मेरा मानना है कि हम 2004 से अच्छी स्थिति में हैं।
ये जो अभी जो दिख रहा है प्रदेश भर में जो चल रहा है, कांग्रेस बड़ी संख्या में कांग्रेस के नेता पलायन कर रहे हैं भाजपा से, क्योंकि आप एकमात्र सांसद रहे हैं छिंदवाड़ा से, 28 सीटों में से एकमात्र 29 सीटों में से एकमात्र छिंदवाड़ा में रही है आपकी, क्या मानते हैं किस तरीके से सुधार की आवश्यकता है या किस तरीके की दिक्कतें पेश आई हैं?
देखिए, जैसा कि मैं हमेशा कहता हूँ, मेरा और मेरे परिवार का छिंदवाड़ा के साथ राजनीतिक संबंध नहीं है। पारिवारिक संबंध था, पारिवारिक संबंध है और पारिवारिक संबंध रहेगा। ये जो अफवाहें कुछ दिन पहले फैली, ये तो मीडिया वालों ने फैलाई, भारतीय जनता पार्टी वालों ने फैलाई कि हमारे कार्यकर्ता का मॉरल डाउन हो। लेकिन मुझे खुशी है कि हमारे कार्यकर्ताओं का मॉरल बिल्कुल नहीं, मनोबल बिल्कुल नहीं टूटा। वो उन्होंने मुझे यकीन दिलाया है कि विधानसभा से भी ज़्यादा मेहनत और ताकत से वो लोकसभा चुनाव की तैयारी करेंगे।
ये थे हमारे साथ सांसद नकुलनाथ, जिनका पूरा कॉन्फिडेंस है कि इस बार विधानसभा से कहीं ज्यादा लोकसभा में वो वोट हासिल करेंगे और बड़ी जीत दर्ज कराएंगे। राजेश करमेले, News18 छिंदवाड़ा।
और हमारे साथ हमारे एडिटर सुधीर दीक्षित लगातार जुड़े हुए हैं। सुधीर जी, समझना चाहेंगे आपसे, छिंदवाड़ा को लेकर नकुलनाथ तो बेहद कॉन्फिडेंट दिखाई दे रहे हैं, लेकिन बाकी सीटों पर कांग्रेस और कार्यकर्ताओं का मनोबल उतना बढ़ा हुआ नहीं नजर आ रहा है जितनी भले ही वो दावे लाख कर ले।
बिल्कुल, देखिए जिस तरीके से जो सीटें को ऐलान इस बार कांग्रेस ने किया है, जो तिरालीस सीटों में से जो दस सीटें जो मध्य प्रदेश की सीटों का इन्होंने ऐलान किया, उनको अगर आप देखेंगे बारीकी से तो एक छिंदवाड़ा इकलौती सीट है, जैसा अभी आपने सुना कि इकलौती सीट ऐसी है जो कांग्रेस के पास थी, उनतीस में से अट्ठाईस सीटें बीजेपी के पास है। उसमें भी अभी कांग्रेस ने जिन नेताओं की घोषणा की, जिन प्रत्याशियों की घोषणा की है, उनमें एक दो सीट आप छोड़ सकते हैं, आप धार को छोड़ दें या देवास की सीट को छोड़ दें, तो बाकी जगह पर कमोबेश उन्हीं नामों का ऐलान किया गया जिनकी जानकारी News18 ने करीबन हफ्ते भर पहले दे दी थी और पहले ही इस बात की जानकारी दे दी थी कि इन सीटों से किन किन लोगों को टिकट मिल सकता है। तो News18 की जो सूची दी गई थी, जो खबर थी, उस पर एक तरह से ये मोहर भी लगी है अपर्णा। लेकिन साथ ही साथ अगर आप इस पूरे सियासी चक्र को अगर मध्य प्रदेश के आप देखते हैं, कांग्रेस के लिहाज से आप देखते हैं, तो कांग्रेस में जो भगदड़ इस वक्त मची हुई है, ऐसी स्थिति में कांग्रेस के लिए ये बहुत बड़ी राहत की खबर है कि उसने अपने उम्मीदवारों की घोषणा की है। लेकिन एक बड़ी बात यह भी है कि इसमें जो महत्वपूर्ण सीटें, खासतौर पर जैसे हमारे सहयोगी ललित बार बार बात कह रहे थे कि जो बड़े चेहरे, कांग्रेस के बड़े चेहरों को कहां से उतारा जाएगा, या वो चुनाव लड़ना भी चाहते हैं या नहीं चाहते, चुनाव से बच रहे हैं, ये सारी चीजों का अगर आप अनुमान लगाएंगे तो इस वक्त इंदौर की हम बात करते हैं, भोपाल की हम बात करते हैं, गुना की हम बात करें, ग्वालियर की बात करें, उज्जैन की हम बात करें, तो ये वो सीटें हैं जिन पर अभी कांग्रेस ने भी उम्मीदवार अपने घोषित नहीं किए गए हैं, क्योंकि अभी तक बीजेपी ने भी वहां पर उम्मीदवार घोषित नहीं किए और जल्द ही उन पर भी सूची जारी होने की जो संभावना है वो जताई जा रही है।
हम्म।
लेकिन अगर हम पूरी सियासत को देखेंगे तो छिंदवाड़ा, बीजेपी का पूरा फोकस छिंदवाड़ा सीट को जीतने पर है और बीजेपी इस बार पूरी तरह से इस बात का कॉन्फिडेंस जता रही है कि इस बार का जो स्कोर होगा लोकसभा का वो उनतीस जीरो का होगा, यानी कि छिंदवाड़ा की सीट भी वो कांग्रेस से छीनेगी और पूरी उनतीस सीटें भी जीतेगी। लेकिन जैसे कि नकुलनाथ ने कहा था कि 2004 में क्या हुआ था, 14 के वक्त क्या कंडीशन थी, तो चुनाव में जिस समय वोटिंग होती है उस समय जनता का जो मूड होता है उसको भांपना और उस मूड के हिसाब से तैयारी करना, जैसे नकुलनाथ ने कहा कि मैं गांव-गांव पहुंचूंगा, लोगों तक पहुंचूंगा, कार्यकर्ताओं का मनोबल तोड़ने के लिए खबरें फैलाई गई है कि हम जा रहे हैं।
हम्म।
लेकिन ये तो दिख रहा है सबको कि लगातार कांग्रेस के जो बड़े नेता है, कांग्रेस के कई दिग्गज हैं, वो पार्टी छोड़कर बीजेपी में शामिल हो रहे हैं। तो अभी आचार संहिता लगनी बाकी है, टिकटों का ऐलान भी कई जगह बाकी है, तो ऐसी स्थिति में तो ये देखना होगा कि अभी सियासत कई रंग बदलेंगी, कई करवटें लेंगी, ये देखने वाली बात है अभी तो।
जी ठीक है सुधीर जी, लौटूंगी आपके पास, तमाम समीकरणों पर और भी चर्चा करनी है। आशुतोष पुरोहित हमारे सहयोगी हैं, खरगोन से हमारे साथ जुड़ चुके हैं। आशुतोष, अगर बात करें खरगोन की तो डॉक्टर गोविंद मुजालदा पिछली बार कांग्रेस के प्रत्याशी थे, लगभग 2000 के दो लाख माफ कीजिएगा वोटों के अंतर से बीजेपी के गजेंद्र सिंह पटेल से हारे थे। इस बार पोरलाल खरते को मैदान में उतारा गया है। आशुतोष, आप तक आवाज पहुंच रही है मेरी? नहीं, आवाज नहीं जा रही है उन तक। सुधीर जी, आप सुन पा रहे हैं मुझे? जी सुधीर जी, दस सीटें आप क्या देख रहे हैं, किस तरह से यहाँ पर कांग्रेस ने अपने प्रत्याशियों पर सहमति बनाई होगी? क्या ये मजबूत नजर आ रहे हैं या फिर इनमें से आपको लग रहा है कि कौन से ऐसे समीकरण हैं जिनको साधते हुए कांग्रेस ने इन उम्मीदवारों पर हरी झंडी दिखाई?
देखिए, जिन सीटों की घोषणा की गई उसमें अगर आप देखेंगे तो ज्यादातर सीटें ऐसे हैं कि जो रिजर्व सीट्स है जिन पे उम्मीदवारी की घोषणा की गई है, लेकिन उम्मीदवार कौन है इसको अगर आप देखेंगे तो हम बैतूल की अगर बात करते हैं तो रामू टेकाम को जिम्मेदारी दी गई है, आदिवासी कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष हैं और पिछला लोकसभा चुनाव वहां से वो लड़ चुके हैं, तो रामू टेकाम बैतूल से एक बार फिर से मैदान में होंगे। तो इस बार कांग्रेस शायद ये उम्मीद लगा रही होगी कि इस बार वो नतीजे, बैतूल के जो नतीजे जहां से बीजेपी से दुर्गादास उइके जो है वो बड़े लंबे समय से वहां पर सांसद हैं, बहुत सीनियर लीडर है बीजेपी के और बहुत सहज और लोगों से मिलनसार नेता के तौर की उनकी छवि है, तो उनको टक्कर कितनी दे पाएंगे रामू टेकाम, ये देखने वाली बात होगी। दूसरी बात आपने खरगोन से कही थी, वहां पर गजेंद्र सिंह पटेल जो है वो सांसद वापस है और वहां से इस बार अगर कांग्रेस ने टिकट बदला है तो वो किस तैयारी के साथ उतरेंगे।
हम्म।
कार्यकर्ताओं में जो स्थिति, अगर हम कमोबेश सारी सीटों का अगर एक आकलन करें अपर्णा, तो कांग्रेस के पास सबसे बड़ी चुनौती एक तो जो बड़े नेता हैं उन लोगों को क्या जिम्मेदारी दी गई है, उनकी भूमिका क्या होगी, अभी जो घोषित टिकट होने बाकी है उनमें उनकी क्या भूमिका होगी, एक तो ये चुनौती रहेगी।
जी।
इसके अलावा बीजेपी के संगठन को वो किस तरीके से टक्कर दे पाएंगे, क्योंकि बीजेपी जो है पूरा चुनाव जो लड़ रही है वो नरेंद्र।
बिल्कुल बिल्कुल ठीक है सुधीर जी, बिल्कुल बहुत महत्वपूर्ण बात आपने यहाँ पर कही है। आशुतोष एक बार फिर जुड़ गए हैं, मैं लौटूंगी आपके पास सुधीर जी, लेकिन आशुतोष का रुख कर लेते हैं। आशुतोष, क्या अब आपको मेरी आवाज सुनाई दे रही है?
जी जी सुनाइए।
आशुतोष, जो आज 10 सीटों का ऐलान कांग्रेस ने किया है उसमें से एक सीट खरगोन की भी है। कांग्रेस के प्रत्याशी कितने मजबूत, क्या उनकी दावेदारी दिखाई दे रही है यहाँ से?
अपर्णा, मैं ये बताना चाहूँगा, खरगोन बड़वानी जो क्षेत्र है वो आदिवासी बाहुल क्षेत्र है और जिस प्रकार से कांग्रेस ने अपने उम्मीदवार को बदलते हुए पोरलाल खरते को यह मैदान में उतारा है, खास बात इसमें यह कि ये आ, पहले नौकरी में थे, सेल टैक्स अधिकारी थे, शिक्षक भी रहे हैं शुरुआत में और उसके बाद वो आदिवासी संगठनों में लगातार काम कर रहे थे। तो कुछ कुल मिलाकर ये कहा जा सकता है कि यहाँ पर कांग्रेस ने चुनाव को जो है दिलचस्प बनाने का प्रयास किया है, क्योंकि पिछले जो चुनाव था यहाँ पे गजेंद्र सिंह पटेल, जिस पे भाजपा ने फिर विश्वास किया, वो करीब दो लाख दस हजार वोटों से अधिक वोटों से जीते थे और कांग्रेस की कांग्रेस ने इसलिए आदिवासी संगठन, विशेष रूप से वो जैस के लिए भी पोरलाल काम करते हैं, तो उसको लेकर यहाँ पर कांग्रेस ने चुनाव माहौल को दिलचस्प बनाने के लिए आदिवासियों का वोट, क्योंकि खरगोन और बड़वानी जो संसदीय क्षेत्र है यहाँ पर छह सीट जो है, आठ विधानसभा में से छह विधानसभा जो है आदिवासी बाहुल है।
जी ठीक है, आप 10 सीटों का तो ऐलान यहाँ पर कांग्रेस ने कर दिया है और, और ये लड़ाई लोकसभा चुनाव के नजदीक आते आते और दिलचस्प हो जाएगी। बहुत शुक्रिया आपका भी आशुतोष और सुधीर जी, आपका भी धन्यवाद इस पूरी चर्चा में शामिल होने के लिए। और हम लगातार आपको बता रहे हैं किस तरीके से जो सीटों पर उम्मीदवार उतारे गए हैं वहां उन सीटों पर लोकसभा क्षेत्रों में क्या समीकरण बन रहे हैं। और अब बढ़ते हैं आगे, बात कर लेते हैं कि किस तरह से पहली अप्रैल से मध्य प्रदेश में मजदूरों की मजदूरी बढ़ाए जाने का ऐलान किया है प्रदेश के श्रम मंत्री प्रहलाद पटेल ने। मजदूरों की मजदूरी में 25% का इजाफा किया जा रहा है। इसके चलते असंगठित क्षेत्र में मजदूरी बढ़ेगी, जो कि साल 2014 से नहीं बढ़ी थी।
से अब तक असंगठित क्षेत्र हो या औद्योगिक क्षेत्र हो, जो नियम के मुताबिक हर पाँच साल में वेज रिवीजन होना चाहिए, वो 2014 से नहीं हुआ था। तो मैंने उसका निर्णय लिया है और 25 प्रतिशत औद्योगिक क्षेत्र हो या असंगठित क्षेत्र हो, स्किल्ड और अनस्किल्ड दोनों क्षेत्रों में मजदूरी बढ़ाने का फैसला हमने लिया था।
प्रदेश के श्रम मंत्री प्रहलाद पटेल ने हरदा ब्लास्ट मामले की रिपोर्ट वापस कर दी है। विभाग के पास वहां काम करने वाले मजदूरों की संख्या नहीं होने पर मंत्री ने रिपोर्ट वापस कर दी है।
दो हज़ार पंद्रह में उसी जगह पर हादसा हुआ था, तो उस फैक्ट्री में काम करने वाले मजदूरों की संख्या का एनरोलमेंट किसी के पास क्यों नहीं है? और जब अभी आप पीड़ितों की संख्या बता रहे हैं, उसमें पब्लिक के लोगों की संख्या ज़्यादा बताई जा रही है, मजदूरों की संख्या तो बत्तीस ही है। तो जब सूची ही नहीं है तो वेरिफिकेशन किस आधार पर है? आप किसी घायल को पूछकर उसको मजदूर बता रहे हैं या वो मजदूर होगा, मैं उसमें उसको मैं बहस में नहीं पड़ रहा, लेकिन अगर आपके पास में किसी इंडस्ट्री में काम करने वाले लोगों की सूची नहीं है तो उसके बाद आधार क्या होगा न्याय करने का?
और अब बात रतलाम की, जहाँ निगम आयुक्त पर एक्शन हुआ है। निगम आयुक्त अखिलेश गहरवार को सस्पेंड किया गया है। सिविक सेंटर की जमीन की रजिस्ट्री में गड़बड़ी का मामला, बिना परमिशन के जमीन की रजिस्ट्री करवा दी। नगरीय प्रशासन विभाग ने यह एक्शन लिया है। बड़ी खबर रतलाम से आपको बता रहे हैं, जहाँ निगम आयुक्त पर एक्शन हुआ है। निगम आयुक्त अखिलेश गहरवार को सस्पेंड किया गया है। सिविक सेंटर की जमीन की रजिस्ट्री में गड़बड़ी के मामले में यह एक्शन लिया गया है। बिना परमिशन के जमीन की रजिस्ट्री करवा दी गई थी, ये गड़बड़ी हुई थी और अब नगरीय प्रशासन विभाग ने कार्रवाई की है। और अब बात इंदौर की, जहाँ रफ्तार का कहर देखने को मिला। तेज रफ्तार कार बीआरटीएस की रेलिंग से टकरा गई। इस हादसे में कार में सवार सात लोग जख्मी हो गए। घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया गया है। तो वहीं हादसे की फुटेज भी सामने आई है। ये टीवी स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, वही सीसीटीवी फुटेज है जिसके आधार पर पूरे मामले को इन्वेस्टिगेट किया जा रहा है। किस तरह से यहाँ पर देखिए तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला है, वो इस फुटेज में साफ तौर पर देखा जा सकता है। तो हादसे में कार में सवार सात लोग जख्मी हो गए। तेज रफ्तार में एक कार थी जो बीआरटीएस की रेलिंग से टकरा गई। Madhya Pradesh में 280 नए सीएम राइज स्कूल की शुरुआत की जाएगी। स्कूल शिक्षा मंत्री उदय प्रताप सिंह का यह बयान सामने आया है। शिक्षा विभाग तैयारी कर रहा है, नए सेशन में ढाई लाख बच्चों को इससे फायदा होगा। तो एजुकेशन डिपार्टमेंट
शैक्षणिक सत्र है चौबीस पच्चीस का, इसमें हम लोग पूरे प्रदेश में
रिकॉर्ड करो। रिकॉर्ड करो जल्दी। हाँ जल्दी करो रिकॉर्ड।
लगभग 280 नए सीएम राइज शुरू करने वाले हैं।
अंदाजे दो।
उनका शैक्षणिक सत्र उनको प्रारंभ करेंगे हम और भविष्य में उनके भवन आदि बनाने का भी काम शुरू होगा।
पूर्व क्रिकेटर वीरेंद्र सहवाग छिंदवाड़ा पहुँचे, जहाँ सांसद कप के पुरस्कार वितरण समारोह में वो शामिल हुए। इस कार्यक्रम में मौजूदा सांसद नकुलनाथ भी मौजूद रहे। इस मौके पर वीरेंद्र सहवाग ने कहा कि Madhya Pradesh की टीम भी आईपीएल में होनी चाहिए, जिससे खिलाड़ियों को मौका मिलेगा।
तो सांसद कप के पुरस्कार वितरण समारोह में शामिल होने के लिए पहुँचे थे पूर्व क्रिकेटर वीरेंद्र सहवाग। और अब खबर रीवा से, जहाँ विश्व का सबसे बड़ा नगाड़ा बनाया गया है। इसे अयोध्या के लिए रवाना कर दिया गया, जहाँ इसे प्रभु राम को समर्पित किया जाएगा। बता दें कि अब तक विश्व का सबसे बड़ा नगाड़ा है, जिसका वजन 1100 किलो है, जबकि साइज 12 बाय 12 का है और ऊंचाई 6 फीट है। इसे रीवा के बैजू धर्मशाला में बनाया गया है। फिल्म अभिनेता गोविंदा आज उज्जैन पहुँचे, जहाँ उन्होंने भगवान महाकाल के दर्शन किए। गोविंदा ने भगवान महाकाल का पूजन और अभिषेक भी किया। टीवी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं महाकाल की नगरी, बाबा महाकाल के धाम पहुँचे थे फिल्म अभिनेता गोविंदा। आप देख सकते हैं यहाँ उन्होंने पूजा अर्चना भी की विधिवत तरीके से।